इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 16 अगस्त 2022 विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोषना करता हूँ कि मैं एक चंगा करने वाले की रूप में रहता हूँ मैं अपने आसपास के लोगों की जरुरतो गृप्रती सम्वेंदन शील हूँ मैं गिरे हुवों को उठाता हूँ तूटे हुवे को पुनर स्थापित करता हूँ और निराज लोगों को प्रोच साहित करता हूँ मैं करुणा और दया से भरा हुआ हूँ मैं सिर्फ एक चमतकार की तलाश ने करूँगा बलकि दूसरों के लिए मैं जहां भी जाऊंगा ईश्वर के प्यार और दया को दिखाकर किसी का चमतकार बनूँगा यहां मेरी घोषना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोप्ती धन्यवाद, पिता, मुझे एक विजेता से अधिक बनाने के लिए मैं जीत में जीता हूँ कि मसी की मृत्यू, दफन और पनुर्थान मेरे तयार क्या गया है जो सफलता, समृध्धी, दिव्य स्वास्त और अनंत कृपा का गौरोशाली जीवन है आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा एशू के नाम में मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं सक्तिशाली हूँ, मैं अभिशित हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं ईश्वर का प्रिय हूँ, मैं ईश्वर और मानोजाती का कृपा पातर हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ ना कि जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल भीज हूँ मैं अपने ईशो के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दर्बार में तार के पेड़ की तरफ फलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचल मात्रा में फलुत्पन करता हूँ मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुढ़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वह एशु के नाम में सम्रुद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए एशु के नाम में काम कर रही है मैं मसी एशु में हर आध्यात्मिक आशिरवात का प्राप करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर मिलते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है, और मेरे शरीर को निर्देश देती है, और मेरा शरीर पालन करता है, एशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पस्ट और व्यक्त होता है। मैं अपने फेफड़ों और उतकों से सामाने वेंटिलेशन और परफ्यूशन अनपाद बना रखने के लिए बात करता हूं मैं अपनी किड्नी लीवर और अगनाशे को पूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़िया, जोड और कैटलेज, संरेखित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उतकुष रूप से कारी करते हैं मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देती हैं और मेरे कान काम करते हैं भैतरीन मेरी तवचा एक नवजात, सिशुप और ईशुर की सुन्दरता की तरह चिकनी और स्वस्त है मेरे बालों के रोम कस गय है, मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां बृद्धी की आशकता होती है, मैं अपने रोम में विकास ठोड़ता हूँ मेरे दाथ, मसूडे, जबडे की हड्डिया और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हर्मोन और नियूरोकेमिकल ट्रांस्मेटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जिसम है और अपने कारियों को सामाने रोप से रिश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगलेगा सभी खाद्य पदार्तों को पचाने, अब सोचित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चयापचे अब सिष्ट उत्पाद नेमित रूप से उस सर्जित होते हैं मैं खाने, तकनीक, मीडिया, सिथिलता, गप्षप, आलस्य, अधिक नीन, सुस्ती और बाध्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के वैसनों, शराब, निकोटिन, ड्रक्स, द्वीधातुमान, अत्यदिक भोग को क्याद करता हूं और मसी की आग्यकारिता मिलता हूं, जैसा है इसु, वैसा ही मैं इस्व ने जो कुछ भी बनाया, वहाँ मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसलिए खान्दे पदार्थ हों धूल, जानवरों, आदी, अलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं, इस्व ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजरन तंत्र पर्याप्त मात्रा में और अच्छी गतिशीलता वाले सुक्रानों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजरन तंत्र समय पर अंडे की कोई का का उत्पादन कर रहा है जन्म तक भून की रक्स और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग, हर कोई का पूंडता में कारे करता है जिसके लिए इस्व ने इसे कारे करने के लिए बनाया है और मैं मेरे सरीर के किसी ली प्रकार की खराबी और विकृती को एशु के नाम पर बना करता हूँ, आमिन मेरा संपूर्ण मानोश शरी रचना विज्ञान, चया पचय और शरीर क्रिया विज्ञान, मस्य एशु में परिपूर्ण है, महिमा, हलेलुया, आमिन पिता इश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पुत्र इश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पवित्रात्मा इश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ